हेलो फ्रेंज ये देखिया आपके लिए काना जी की ड्रेस बनाना बताएंगे आज और मेरे को कमेंट भी आया था कि ये रेड़ वाली ड्रेस बनाना बताएं तो चलिए मैं आपको आज ये ड्रेस बनाना बताती हूँ ये काना जी की ड्रेस है देखिये किस तरह हमने बनाई है इसको आज बताते हैं आपको तो चलिए देखिए इसके लिए मैंने दस नमबर की सलाई ली है और ये यलो कलर की उन ली है देखिए और इसमें मैंने देखिए इसमें मैंने 20 फंदे डाले है आप चाहो तो 10 फंदे की भी बना सकती हो और मैंने इसमें 20 फंदे डाले है तो चलिए मैं ये बनाना इस्टार्ट करती हूँ, किस तरह हमने ये बनाई है देखिए ये फ्रेंड्स इस्टार्ट करते हैं देखिए, सबसे पहले हम दो सलाईयां उल्टी उल्टी दोनों तरफ से गले के लिए मना लेंगे दोनों तरफ से हमें इसी तरह दो सलाईयां उल्टी बनानी है जैसे मैं ये पहली सलाई बना रही हूँ, इसी तरह से दोनों सलाईयां दोनों तरफ से इसी तरह बना लेती हूँ तो चलिए मैं ये दोनों सलाईयां बना लेती हूँ, उल्टी ये देखिए मैंने दो सलाईयां एक सीधी और एक उल्टी दौनों तरफ से इसी तरह गले के लिए बना लिए देखिए जैसे इसमें बनी हुई है अब ये देखिए हम यहां से इसके लिए बाजूओं के लिए जाली बनाएंगे देखिए इस तरह दो दो एक इधार की साइड है एक इधार की साइड तो चलिए मैं जाली बनाना बताती हैं देखिए दो फंदे हमें पहले उल्टे लेने हैं दो फंदे मैंने उल्टे ले लिए पीछे धागा करेंगे और दो फंदे सीधे देखिए इस तरह दो फंदे उल्टे और दो फंदे सीधे आगे धागा करेंगे दिखिए इस तरह एक जाली बनाएंगे फिर आगे धागा करेंगे और ये दूसरी जाली बनाएंगे दो जाली मैंने हैं डाल दी है फिर इसे मैं दो फंदे सीधे बना लूँगी दिखिए बाजूओं के लिए हम जाली बना रहे हैं इसमें दो फंदे मैंने सीधे बना लिए हैं आगे धागा कर लिया है और फिर से एक जाली और बनाएंगे देखिए इस तरह आगे धागा करेंगे फिर एक और जाली देखिए एक बाजू के लिए हमारी ये दोनो जालीयां हो गई हैं और इसके बाद हम फिर से दो फंदे सीधे बनाएंगे, देखे इस तरह, आगे धागा लियाएंगे, फिर से एक जाली और बनाएंगे, दूसरी बाजू के लिए, देखे इस तरह, आगे धागा फिर से जाली, और फिर से दो फंदे सीधे बनाएंगे, दो फन्दे सीधे फिर आगे धागा फिर से जाली देखिए इस तरह फिर से आगे धागा और ये फिर से एक जाली आगे धागा और ये दो फन्दे उल्टे देखिए इसी तरह चार जालियां मैंने इसमें डाल दी है और उल्टी सलाई हमें ये सारी उल्टी ही बनानी है देखिए इस तरह और ये सलाई में उल्टी तरफ से कुछ नहीं करना है बड़े हुए फंदे सारे इसी तरह हम पूरे बना लेंगे तो चलिए उल्टी सलाई पूरी कर लेती हूँ इल्टी सलाई कम्पलीट हो चुकी है चार सलाई हमारी ये दिखिए दो ये और दो ये हमारी चार सलाई पूरी हो चुकी है और हम पांचमी सलाई पे हैं फिर से बताते हैं देखिए इस तरह दो फंदे उल्टे आगे धागा दो फंदे सीधे देखे फ्रेंस ये एक जाली मैंने बना चुकी हूँ देखे फिर से धागा आगे करेंगे और ये दूसरी जाली और बाकी के फंदे देखिए जो हमारे बड़े हुए फंदे हैं उनको हम इसी तरह देखिए सीधा बनाते जाएंगे देखिए ये बड़ा हुए फंदा है देखिए इसको हमें देखिए इस तरह सीधा बना लेंगे और इसी पर हमें जाली डालने है देखिए आगे धागा फिर से जाली आगे धागा और ये फिर से जाली देखिए यह हमारी दो जालियां है यहां पर एक दो यह बाजुओं के लिए है हमारी देखिए जो पड़े हुए फंदे हैं हमारे हम इसी तरह इनको सब सीधा सीधा इसी तरह बनाते हुए जाएंगे देखिए इस तरह यह फंदा बढ़ा हुया देखिए इसको सीधा बनाएंगे और इस पर यहां पर जाली डालेंगे देखिए आगे धागा फिर से जाली आगे धागा और फिर से जाली फिर से हम सीधे फंदे बढ़ते हुए फंदे जाएंगे देखिए अमने दो दो फंदे करे थे यहां पर यह हमारे चार फंदे हो चुके हैं देखिए इस तरह आगे दहगा फिर से जाली फिर से आगे दहगा एक और जाली और एक सीधा और दो साइड यों में दो दो फंदे उल्टे लेंगे और इसी तरह हम पांच जालिये इसमें बना लेते हैं देखी इस तरह जैसे हमने यहां पर पांच जालिये डाली है तो पांच हमें इसी तरह पूर्या कर लेते हैं इसको और उल्टी सलाई हमें सारी उल्टी ही बनानी है देखिए इस तरह देखिए दो जाली complete हो चुकी है और पांच हम इसी तरह कर लेते हैं इसके बाद बताते हैं तो ये देखिए friends हमने इसमें पांच जाली हैं बना ली है देखिए इस तरह देखिए इसमें भी हमारी ताटी पाँच ही जालियां मनी हुई हैं यहां पर दोनों तरफ पाँच तो देख़ेrest i.o पाँच जालियां बना लिए अब देख़ें इसके बाद हम किस तरह बाजुः के फंदे किस तरह घटाएंगे देखें उल्टे फंदे तो हम इसी तरह ये दो उल्टे बना लिए और ये इस तरप के आगे के फंदे इनको हम देखिए इस तरह एक, दो, तीन, चार, पाँ, छे, साथ, साथ यानि कि नौ फंदे हो गए ये हमारे दो उल्टो को लगा के ये साथ फंदे होगे सीधे और देखिए ये जाली तक हमने इस जाली तक हम घटाने हैं ये ये जाली दिख रही है हमारी इस जाली तक हमें ये घटाने हैं फंदे तो इसमें हमारे फंदे कितने हो रहे हैं एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आ गटाने नौफंदे हमने इसमें बना लिए आगे धागा लिए आएंगे और देखिए दो को एक साथ करते हुए घटाते हुए जा रहे हम इनको देखिए इस तरह और इस सलाई में इसी तरह डालना आए ये भी देखिए इस तरह इनको पंदरे फंदों को इस तरह हम घटा देंगे दोनों बाजुओं के फंदे हमें इसी तरह देखिए घटाने हैं ये ये फंदा हमें इसी में डालेंगे इस फंदे को लेंगे और एक इसमें से देखिए इस तरह जाली तक हमें इसी तरह घटा लेने हैं ये देखिए ये हमारे पंदरे फंदे घट चुके हैं देखिए इस तरह और हम आगे के फंदे देखिए पीछे दागा लिए आएंगे और आगे के फंदे देखिए इस तरह पीठ के फंदे इस तरह हम सीधे सीधे बुल लेंगे जितने भी हमारे पास फंदे हो रहे हैं हम उनको इसी तरह जाली तक बना लेंगे देखिए हमने यह जाली तक बना लिए फिर आगे धागा लिएंगे इसके बार फिर से हम इस बाजू के फंदे भी इसी तरह घटाएंगे जैसे हमने इसमें घटाएंगे देखिए इस तरह देखिए इसी तरह हम बाजू के फंदे इसके भी इसी तरह घटा लेते हैं देखिए इस बाजू के भी हमने इस तरह घटा लिए और इसके भी और आगे के पिछे धागा लिएंगे और इसी तरह ये नो फंदे इस तरह ही इनको सीधा बना लेंगे नो फंदे इस साइड है और नो फंदे इसी साइड है और देखिए बीच के फंदे हमारे कितने हो रहे हैं एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साइड, आठ, नो, दस, ग्यारब, बारे फंदे हमारे बीच के हैं देखिए इस तरह और इनको हम इस तरह से उल्टी सलाई इसी तरह बना लेंगे देखिए देखिए उल्टी सलाई इस तरह हो जाएगा इसी धागे से हमें देखिए ये भी फंदे इसी तरह ये हमारी बाजू जुट जाएगी इसी तरह बना लेंगे इसको दो सलाईया हम उपर को इसी तरह बना लेते हैं देखिए देखे इस तरह अगे के पन ने देखे इस तरह इस दागे से देखे इसी तरह ये बाजू जुट गई है अब दो सलाई हम उपर को एक सीधी बनाएंगे और इस तरफ से एक उल्टी बना लेंगे देखे उल्टी सीधी सलाई हम इसी तरह बना लेते हैं पहले चलिए एक सलाई सीधी एक सलाई उल्टी मैं इनको पूरा कर लेती हूँ बाजू घटाने के बाद में मेरे को दो सलाई बनाना है इसको देखे फ्रेंस मैंने एक सीधी एक उल्टी दौनों सलाई बना ली है यह देखे मैं इसमें दो ही सलाई उल्टी बनाऊंगी देखे इस तरह यह इसमें मैंने बनाई है देखे इसमें भी मैं दो सलाई उल्टी बना लेती हूँ फिर बाजू घटाने के बाद में मैंने दो सलाई उपर बनाया है इसके बाद देखिए फिर से मैं दो सलाईयां इस तरह सारे फंदे उल्टे ही बनाऊंगी देखिए इस तरह दो सलाईयां भी देखिए इसी तरह उल्टी उल्टी दौनों तरफ से बना लेती हूं इसके बाद देखाती हूं प्रेंट मैंने दो सलाईय उल्टी बना ली है अब इसके बाद देखिए इसका गीरा बनाने जा रहे हूं देखिए इस तरह जो हमने ये देखिए इसमें ये देखिए 5 जालियां हमने इसमें ये बनाई है देखिए 1,2,3,4,5 और यह देखे इस तरह 5 ही जिगर डाली हैं ये 1, 2, 3, 4 और ये 5 तो इसमें भी मैं इसी तरह देखे इसमें भी मैं इसी तरह 5 जालियां मनाऊंगी देखे, पहला फंड़ा इस तरह उतारेंगे दो फंड़ए में इसी तरह उल्टे बनाने हैं पीछे धागा लाना है इसके बाद पाँच फंडे देखे, तीन हो चुके, शोरी तीन, चार और ये पाँच देखिए पांच फंदे दो उल्टे बना लिए तीन सीधे और इसके बाद आगे धागा करूँगी फिर से जाली डाले लिए देखिए इस तरह ही जैसे बाजियों में डाली है देखिए इस तरह आगे के फिर पांच फंदे बना हुई एक, दो, तीन, चार, पांच आगे धागा लाएंगे फिर से जाली डालेंगे इस तरह आगे धागा, फिर से जाली फिर पांच फंदे सीधे बनाएंगे दो, तीन, चार, पांच आगे धागा, फिर से जाली आगे धागा, फिर से जाली देखिए तीन जीके डल चुकी है एक, दो, और ये तीन पांच फंदे फिर सीधे बनाएंगे दो, तीन, चार, और ये पांच आगे धागा, आगे धागा फिर से जाली और ये देखिए ये मेरी इसमें चारी जाली हम बैठ रही है तो देखिए इसको मैं इन चार फंदों को देखिए इस तरह सीधे बनाएंगे दो उल्टे उसी तरह हमारे यहां पर फंदे आगे हैं देखिए तीन फंदे सीधे हो गए जाली डालते हुए और दो फंदे उल्टे उल्टी सलाई हमें उल्टी ही बनानी है और यह इसी तरह हमें पांच इसमें जालीय डालनी है देखिए इसी तरह मैं इसमें पांच जालीय डालूँ इस तरह की और यह मेरा घेरा बनता हुआ जाएगा और यह देखिए इसी तरह दोलते, बढ़ते फंदे जाएंगे इसमें भी मेरे, देखिए यह फंदा बढ़ा हुआ है, इसको हम इस तरह सीधा बनाएंगे, आगे धागा लाएंगे और फिर से जाली डालेंगे आगे धागा फिर से जाली देखे इसी तरह मेरे को पांच जाली है बना लेनी है देखे इस तरह चलिए ये मैं पूरा कर लेती हूँ फिर इसके बाद देखाती हूँ देखे फ्रेंस हमने इनको इसमें हमारी पांच जाली डाली हूई है पांच जीगे मतलब और इसमें हमने चार ही डाली है चार ये फंदे हमारे थोड़े कम है तो हमने चार जीगे डाली है ये देखे इस तरह एक ये दो और ये तीन और ये चार और देखे इस तरह पांच जा देखिए इसके बाद हम क्या करेंगे दो सलाई हमें देखिए इसी तरह यहां से इस तरह उल्टी बनानी है दो सलाई जैसे हमने यहां पर बनाई हैं इसी तरह देखिए यह एक उल्टी और एक सीधी देखिए इस तरह से दोनों सलाई हैं उल्टी ही बनानी है और फ्रेंस बहुत ही जल्दी बन जाती है जल्दी बन करके त्यार हो जाती है और बनाने में भी बड़ी आसान है देखिए इस तरह देखिए दो सलाई एक इदर से भी उल्टी ही बना लेंगे चलिए दो सलाई उल्टी पूरी कर लेते हैं कि आए कि मैंने Hiya meant उल्टी बना ली है दीए इस तरह जैसे मैंने यहापे बनाई थी ये इसी तरह उल्टी सलाईय dul nouveau Up 네 तक आओ देखिए इस तरह यह हम इसमें ये बनाने जा रहे हैं कांगूरा कि इस तरह कट्वाले कि दीए क को एक आ इनको हम कैसे तो देखिए यह हमें किस तरह बनाने हैं देखिए दो सलाईयां उल्टी बनाते हुए देखिए कंगुरा कैसे बनाएंगे इसमें दो फंदे हम बना लेंगे देखिए इस तरह दो फंदे मैंने बना लिये और मुझे यहीं से वापिस होना है देखिए इस तरह और दो फंदे फिर से इनको इस तरह बनाऊंगी और यह देखिए इसमें से हर सलाई पर बार बार इसमें से एक एक फंदा लेते हुए जाना है चाहे तो आप आठोगा बनालो चाहे दसका चाहे पाचोगा इसी तरह हम इनको बनाते हुए जाएगे देखिए फिर से मैंने एक फंदा इसमें से ले लिया देखिए मैं ध्यान से एक ही बार बताऊंगी इसको यही से वापिस इस धागे को मैं जो बनाना नहीं है ऐसी ही सलाई में उताना है और देखिए यह दो फंदे इस तरह बनाऊंगी तीन हो चुके हमारे तीन फंदे हो गए फिर से इस सलाई में से एक फंदा और ले लूँँगी चार हो गए वापिस हो जाओंगी है इसे दिखिए इस फंदे को हमें बनाना नहीं है ऐसी ही सलाई में उतारके आगे के फंदे बनाने है चार हो गए दिखिए फिर से इस में से पांच में फंदा लूँँगी यह देखिए इस तरह और वापिस ही से पांच हो गए यह पांच हो गए फिर इस में से छटा फंदा लूँगी और इस में से लेते हुए फिर वापिस हो जाऊंगी और इसको इस तरह सलाई में लेते हुए और आगे के फंदे इस तरह बनाऊं आप इन फंदों को जितना मर्जी चाहे रख सकती हो उसके बाद फिर हमें यह खटे गटा देने है दिखिए तीन चार पांच छे फंदे हो गए छे सातमा फंदा मैं ले रही हूँ इस में से वापिस ही इसे दो तीन चार पांच छे सात आठमा फंदा ले रही हूँ देखिए इस तरह बुनते हुए देखिए और यह इसे वापिस हो जाओंगी देखिए आठमा फंदा आठ फंदे हो चुके और देखिए हम आठ भी इनको घटा सकते हैं आठ नौ नौ हो चुके देखिए उल्टी सलाई बना ले वापिस हो गई हैं इसे अब नौ फंदों को देखिए अब घटाएंगे कैसे हम इनको देखिए इस तरह नौ फंदों को घटाएंगे देखिए इस तरह सीधी सीधी तरह पाते हुए देखिए इनको इस तरह घटाना है सीधी सलाई पह दो का एक करते हुए इस तरह जैसे बाजुओं के घटाये थे इसी तरह देखिए दो घटा चुकी हूँ तीन चार पांच छे साथ और एक आठ और यह नौम फंदा इसी में सलाई में ले लूँगी देखिए इस तरह एक एक लेटे हुए या में इसमें से ऐसे ही वापिस होते जाना है और यह हमारा इस तरह बनता हो आएगा देखिए एक बार और बताती हूँ देखिए यह बाला फंदा हमारा इसी सलाई में आ गया और देखिए एक हिसमें से ले लिए और हैं इसे वापिस हो गई देखिए दो फंदे बना लिए फिर से हम इसमें से एक एक फंदा नो फंदे हमें इसी तरह लेने हैं एक-एक फंदा इसमें से लेते हुए जाना है और वापिस होते जाना है फिर से हम सीधी सलाई पे आएंगे तो फिर से एक फंदा इसमें से लेंगे देखिए सीधी सलाई पे से एक-एक फंदा इसी तरह लेना है और वापिस होते हुए जाना है और ये हमें नो फंदे अपने कर लेने हैं आठ आठ फंदे हमें घटाने हैं ये हमारा इस तरह कट वाला बॉर्डर इसी तरह आता हुए जाएगा जैसे इसमें आया हुए है तो चलिए मैं कर लेती हूँ पूरा देखिए हमारी उन नहीं कम पड़ी है हमने येलो कलर से ही पूरा कर दिया है इसको देखिए इस तरह हमने इनको घटाया है जैसे इसमें घटे हुए है और देखिए लाश्ट वाला और बता देते हैं एक वार आपको एक फंदा ले लिए इसमें से फिर हैं इसे वापिस हो जाएंगे देखिए हर सलाई में इसी तरह पीन हो गए फिर वापिस इसी तरह हमारे ये कंगूरा बनेंगे कट वाला बॉडर इसी तरह बन जाएगा देखिए तीन बनाएते हैं फिर इसमें से एक फंदा ले ले लेते हैं फिर वापिस हो जाएंगे हैं इसे सारे फंदे हमने बना लिए लाश्ट फंदा हमारा बचा है देखिए इसको भी हम इसी तरह ले ले लेंगे वापिस हो जाएंगे सारे फंदे बन चुके हैं एक एक करके इसी सलाई में और उल्टी सलाई देखिए हम ऐसे उतार देंगे उल्टी और सीधी तरफ से इनको सारे को घटा देंगे इधर से हम देखिए दो का एक करते हुए घटा देते हैं देखिए इस तरह देखिए पूरे घट चुके हैं और लाश्ट वारे फंदे में से इस तरह निकालके इसको घट लगा देंगे देखिए इस तरह और यह हमारी कानाजी की ड्रेस बन करके तयार हो चुकी है देखिए इस तरह देखिए और यहां पर हम हुक के लगा लेंगे जो फंदे हमने दो उल्टे बनाए हैं इनमें इस तरह हुक के लगा लेंगे देखिए इस तरह यह देखिए फ्रेंद यह बन करके तयार हो चुकी है सेम उसी तरह बनी है जैसे हमने इसको बनाया है देखिए देखिए इस तरह ये बन करके त्यार हो चुकी है देखिए इस तरह और इसमें हम यहाँ पर हुक्के लगा लेंगे देखिए दो लगाओ तीन लगाओ इसी तरह ये देखिए हमारे काना जी की ड्रेस बन करके त्यार हो चुकी है वो जल्दी ही बन जाती है तो प्लीज जरूर हमारे चैनल को सब्क्राइब करें, लाइक करें, शेर करें और कमेंट करके जरूर बताएं थेंक यू